नमस्कार दोस्तों अ, मैं संचिता भट्टाचार्य आपका स्वागत करती हूँ बहुत ही एक रोचक कार्यक्रम में जिसका नाम है company style painting. Senior secondary level का है, विषय है पेंटिंग। तो चलिए हम जानते हैं कि ये जो कंपनी स्टाइल है या कंपनी शैली, इस क्या कह, किसे कहते हैं कंपनी शैली, किस प्रकार की पेंटिंग को कंपनी शैली के नाम से जाना जाता है। कंपनी पेंटिंग एक सामुदायिक शब्द है जिसका इस्तेमाल यूरोपीय पैलेट में भारतीय कलाकारों द्वारा निर्मित कला के लिए किया जाता है। अठारहवीं और उन्नीसवीं शताब्दी के अंत में निर्मित पहले मुर्शिदाबाद के पश्चिम बंगाल के मुर्शिदाबाद में और फिर बनारस, दिल्ली, लखनऊ और पटना में फैल गई। ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ काम करने वाले अंग्रेजों के स्वाद के जवाब में भारत में विकसित चित्रकला की शैली जो ब्रिटिश कलात्मक हल्का में सुरम्य पथ के अनुरूप थे, सबसे सफल प्राकृतिक जीवन में अध्ययन थे। लेकिन शैली आमतौर पर एक विशिष्ट गुणवत्ता की थी। कंपनी शैली या कंपनी पेंटिंग भारतीय कलाकारों द्वारा भारत में बनाई गई चित्र की एक यू इंडो यूरोपीय शैली है। शैली ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी या अन्य विदेशी कंपनियों में यूरोपीय सरकारों के लिए काम किया। शैली ने राजपूत या मुगल पेंटिंग के पारंपरिक तत्वों को परिप्रेक्ष्य, मात्रा और मंदी के अधिक पश्चिमी उपचार के साथ मिश्रित किया। अधिकांश पेंटिंग छोटी थी या जो भारतीय लघु परंपरा के दर्शाती है। छोटे-छोटे पेंटिंग होते थे जो ऐसे जैसे सूक्ष्म पेंटिंग, सूक्ष्म या लघु चित्रकला, वह भारतीय लघु परंपराओं को दर्शाती है। ऐसी बहुत सारे ऐसी पेंटिंग किया गया था कंपनी शैली में। लेकिन पौधे या पक्षियों के प्राकृतिक इतिहास की चित्र आमतौर पर जीवन के आकार के होते हैं। प्रमुख केंद्र कलकत्ता, चेन्नई, दिल्ली, लखनऊ, पटना, तंजावुर के मराठा दरबार और बेंगलुरु की मुख्य ब्रिटिश बस्तियां थी। विषयों में भारतीय लोगों, नर्तकियों और त्योहारों के चित्र परिदृश्य शामिल थे। विभिन्न जातियों या व्यवसायों के आंकड़ों की श्रृंखला विशेष रूप से थी जिसमें पोशाक में अंतर पर जोर दिया गया था।
अब इतिहासकारों द्वारा विश्लेषण के विषयों के रूप में समान रूप से लोकप्रिय है। जानवरों या वनस्पति विषयों के पोर्टफोलियो भी आयोग किया गए थे और कुछ कामुक विषय, स्थापत्य विषय लोकप्रिय थे। आमतौर पर भारत आने वाले अधिकांश यूरोपीय चित्रकारों द्वारा उपयोग की जाने वाली रोमांटिक शैली की तुलना में एक विस्तृत और ललाट शैली में एक वास्तुशिल्प ड्राफ्टमैन की तरह अधिक किया जाता था। तकनीकें भिन्न भिन्न थी, लेकिन ज़्यादातर पश्चिमी जल रंग तकनीक पर आकर्षित हुई, जिसमें से बनावट की पारदर्शिता, नरम स्वर और व्यापक स्ट्रोक में मॉडलिंग की जाती थी। और प्राकृतिक चित्रों के लिए एलिजा इम्पे की पत्नी मेरी इम्पे, जिस, जिन्होंने इम्पे एल्बम के लिए 300 से अधिक कमीशन किया था। वेलिंगटन के पहले ड्यूक जिन, जिनके पास 2500 से अधिक थे, चित्र की बात कर रहे, किया जा रहा है। भारत में फ्रेंच और पुर्तगाल संपत्ति के आसपास बर्मा और सोलन जैसे अन्य दक्षिण एशियाई क्षेत्रों में समान आंदोलन थे, लेकिन बहुत छोटे थे। फ्रांस में जन्म मेजर जनरल क्लाउड मार्टिन, जो बाद में लखनऊ में स्थित थे, पक्षियों के सिक्स सिक्स हंड्रेड फिफ्टी एट चित्र को कमीशन किया। पेंटिंग ज़्यादातर कागज़ पर होती थी, लेकिन कभी-कभी हाथी दांत पर, खासकर दिल्ली की पेंटिंग, ऐसी बहुत सारे पेंटिंग होती थी पेन कंपनी शैली में। वे ज़्यादातर पोर्टफोलियो या एल्बम में रखते थे। उन्नीसवीं शताब्दी की शुरुआत में उत्पादन काफ़ी स्तर पर था, जिसमें कई चित्रों को कॉपी किया गया था। 19वीं शताब्दी तक कई कलाकारों के पास काम बेचने के लिए दुकानें और इसे बनाने के लिए कार्यशालाएँ भी थी। तकनीक अलग-अलग थी, लेकिन ज़्यादातर पश्चिमी जल रंग तकनीक पर खींची गई थी, जिसमें से बनावट की पारदर्शिता, नरम स्वर और व्यापक स्ट्रोक में स्ट्रोक में मॉडलिंग पश्चिम में उधार ली गई थी। इन पेंटिंग्स के लिए ज़्यादातर पेपर का इस्तेमाल किया जाता था। हाथी दांत का भी इस्तेमाल किया किया गया था, जिसके बारे में हमने आपको बताए थे। बहुत सारे ऐसी हाथी दांत का भी इस्तेमाल किया गया था, पेपर में भी किया था, हाथी दांत में भी। ऐसी बहुत ऐसी आइवरी, मतलब ऐसी बहुत सारे पेंटिंग होता है जो बहुत बहुमूल्यवान होती है। हाथी दांत में जो पेंटिंग किया गया था वो बहुत मूल्यवान होती थी वो पेंटिंग। शैली राजपूत और मुगल चित्रकला के पारंपरिक तत्वों को पश्चिमी उपचार के साथ मिश्रित किया। अधिकांश पेंटिंग छोटी थी, जो भारतीय लघु परंपरा को दर्शाती है, लेकिन पौधे और पक्षियों के प्राकृतिक इतिहास के चित्र आमतौर पर जीवन के आकार के होती है। पश्चिमी देशों और भारतीयों के स्वाद को पूरा करने के लिए कंपनी पेंटिंग कहलाने वाला पहला क्षेत्र मद्रास प्रेसिडेंसी था। इसके अलावा तंजोर के कलाकार नई शैली के साथ प्रयोग करने वाले पहले व्यक्ति थे। उस, उसी समय जैसे जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी का राजनीतिक दबदबा बढ़ता गया, कई केंद्र उभरे। उनमें से प्रत्येक स्थानीय परंपराओं के काफ़ी प्रभावित था। सबसे महत्वपूर्ण प्रारंभिक उत्पादन केंद्र कलकत्ता था, जहाँ पे बहुत सारे ऐसे कंपनी पेंटिंग को, कंपनी शैली में बहुत ऐसी पेंटिंग बनाया गया था और वो कलकत्ता था कंपनी, ईस्ट इंडिया कंपनी का। यहाँ कला के मुख्य संरक्षक लॉर्ड हम्पे, जो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश थे, और गवर्नर जनरल लॉर्ड वेलेस्ली थे। वे विशेष से जानवरों और पौधे को जीवन में रुचि रखते थे। उन्होंने कलकत्ता के बोटेनिकल गार्डन सहित पक्षियों और जानवरों को चित्रित करने के लिए कलाकारों को काम पर रखा। जब वेलेस्ली सेवानिवृत्त हुए तब तक लगभग 2542 पेंटिंग्स इकट्ठी की जा चुकी थी। पश्चिमी तकनीकी में भारतीय कलाकार को प्रशिक्षित करने के लिए ब्रिटिश ने बॉम्बे, कलकत्ता और मद्रास जैसे प्रमुख शहर में स्कूलों की भी स्थापना की थी। इन स्कूलों में स्नातक करने वाले और इन स्कूलों में सिखाई जाने वाले तकनीक को लागू करने वाले कलाकारों को कंपनी स्कूल के कलाकार से कहा जाता था इनको। वे नए संरक्षक चाहते थे कि कलाकार भारतीय जीवन और दृश्यों को अपनी पसंद की माध्यम से चिन्हित करे, जिसमें भारतीय कलाकार ने चित्र की अंग्रेजी शैली की नकल की। तकनीकी अलग-अलग थी, लेकिन ज़्यादातर पश्चिमी जल रंग तकनीक पर खींची गई थी, जिसमें से बनावट की पारदर्शिता, नरम स्वर और व्यापक स्ट्रोक में मॉडलिंग पश्चिम में उधार ली गई थी। पश्चिम से उधार ली गई थी मतलब ये है कि हमने पश्चिम में जो मॉडलिंग का बहुत सारे ऐसे इस तरह की मॉडलिंग मतलब ह्यूमन फिगर्स बनाए थे, एनिमल फिगर्स बनाए थे, वैसे बहुत सारे स्टडी जो किया था उन्होंने, उसको हमने अपनाए थे, उससे हमने पूरा नकल किया था। पेंटिंग तो इसी को कहते हैं जिससे हम अपनी अच्छी तरह से कुछ भी चीज़ें, अगर हम, यह भी तो एक स्किल होता है जो अगर हम कुछ भी चीज़ें देख के उसको एज इट इज़ बहुत सुंदर से बनाए, that is also a very good skill.
एंड पेंटिंग में अगर ये चीज़ कर पाए तो ये सबसे बहुत ही महत्वपूर्ण स्किल होता है। हम अपने इमेजिन से बहुत चीज़ बना सकते हैं, लेकिन सामने कुछ भी चीज़ें हैं उसको स्टडी करके जब हम उसको ड्रॉ करते हैं वो बहुत ही सुंदर होता है और उसमें हम अपना भी इमेजिनेशन लगा सकते हैं। तो इससे पेंटिंग भी बहुत अच्छी उभर के आती है और चित्र भी बहुत सुंदर बनती है। अभी हमारे पास समय यहीं पे समाप्त होता है, हम आज्ञा लेते हैं। नमस्कार।